ओम गण श्री महागणेशाय नमः। राधे राधे दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, अपने घर में पूर्वजों की तस्वीर रखना हर कोई चाहता है। यह उनका अपने पूर्वजों के प्रति सम्मान दिखाने के साथ साथ अपने आने वाली पीढ़ी को अपने पूर्वजों के बारे में बताने का भी जरिया बनता है। हिंदू धर्म को मानने वाले ज्यादातर लोग पूर्वजों की तस्वीर इसलिए भी घर पर लगाते हैं क्योंकि माना जाता है कि पूर्वजों की तस्वीर घर पर लगाने से, उनका पूजन करने से पूर्वजों की कृपा हमेशा घर परिवार पर बनी रहती है। दोस्तों, हिंदू धर्म में पूर्वजों को विशेष स्थान दिया गया है। हिंदू धर्म में पितृपक्ष का विशेष महत्व होता है। पितृपक्ष पूरी तरह से पितरों को समर्पित होते हैं। यह 16 दिन पितरों के प्रति श्रद्धा भाव प्रकट करने के दिन होते हैं। पितृपक्ष के दौरान लोग पूर्ण रीति रिवाजों के साथ अपने पितरों की आराधना करते हैं और पितरों की कृपा प्राप्त करने के लिए अपने घर में पितरों की तस्वीर अवश्य ही लगाते हैं। दोस्तों, आप सभी ने भी अपने घर में किसी न किसी जगह पर पितरों की तस्वीर अवश्य ही लगाई होगी, लेकिन आपको यह भी जानना अति आवश्यक है कि पितरों की तस्वीर किस जगह लगाएं, क्योंकि शास्त्रों में बताया गया है कि पितरों की तस्वीर अगर गलत जगह लगा ली जाए तो यह शुभ फल की जगह अशुभ फल देती हैं। वास्तुशास्त्र में पितरों की तस्वीर से जुड़े कुछ खास नियम बताए गए हैं। अगर सही नियम के अनुसार सही स्थान पर आप पितरों की तस्वीर अपने घर में लगाएंगे तो इससे आपको पितरों की और देवी देवताओं की भी कृपा प्राप्त होगी। लेकिन अगर आप गलत जगह पर पितरों की तस्वीर घर में लगाएंगे तो इससे आपको नुकसान होगा। गलत जगह पर पितरों की तस्वीर लगाने से धन की आवक रुक जाती है, घर में अशांति रहती है, घर में नकारात्मक ऊर्जा बहुत ज्यादा बढ़ जाती है और लड़ाई झगड़े भी बढ़ते हैं। साथ ही मान सम्मान में भी कमी आती है। इसलिए अगर आपने भी इन जगहों पर पितरों की तस्वीर लगाई है तो उन्हें तुरंत ही हटा दें। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि पितरों की तस्वीर घर में किस जगह पर लगाएं और किस जगह पर ना लगाएं और पितरों की तस्वीर घर में लगाते समय किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। इन सभी जानकारी के लिए आप हमारे इस वीडियो को एंड तक अवश्य ही देखें और अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को हिट अवश्य ही करें, जिससे हमारी सभी नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको फ्री में सबसे पहले मिल पाए। और दोस्तों, पितरों के नाम पर एक लाइक तो बनता है और पितरों की कृपा प्राप्त करने के लिए कमेंट बॉक्स में जय पितृदेव अवश्य ही लिखें। दोस्तों, कुछ लोग अपने घर के मंदिर में देवी देवताओं के साथ ही पितरों की तस्वीर लगाते हैं, पितरों को देवी देवताओं के समान ही आदरणीय और सामर्थ्यवान माना जाता है, लेकिन शास्त्रों में पितरों की तस्वीर मंदिर में लगाना वर्जित बताई गई है, क्योंकि देवी देवताओं का स्थान पितरों से ऊपर होता है। इसलिए भूलकर भी मंदिर में पितरों की तस्वीर नहीं लगानी चाहिए। जिस घर के मंदिर में देवी देवताओं के साथ पितरों की तस्वीर लगी होती है, उस घर में देवदोष लगता है और नुकसान उठाना पड़ता है। इसलिए दोस्तों, अगर आपके घर के मंदिर में पूर्वजों की तस्वीर है तो आप उन्हें तुरंत हटा दें। देवी देवताओं की तस्वीर के साथ साथ ही घर के पितरों की तस्वीर को कभी भी जीवित लोगों के साथ नहीं लगाना चाहिए। जीवित लोग यानी कि जो आपकी प्रेजेंट फैमिली फ्रेंड्स हैं, आपको उनके साथ पितरों की तस्वीर नहीं लगानी चाहिए। ऐसा करना शुभ नहीं माना जाता। जिस जीवित व्यक्ति के साथ पितरों की तस्वीर लगी होती है, उन पर इसका नकारात्मक प्रभाव पड़ता है। इससे उनकी आयु कम होती है, साथ ही जीवन जीने का उत्साह भी कम होता है। पितरों की तस्वीर को कभी भी अपने बेडरूम में यानी कि सोने वाले कमरे में भी नहीं लगाना चाहिए। साथ ही अपने किचन, रसोई घर में भी पितरों की तस्वीर भूल कर भी ना लगाएं। जिन घरों में इन बातों का ध्यान नहीं रखा जाता, उन घरों में पारिवारिक कलह बढ़ जाता है और सुख समृद्धि में कमी आती है। रसोई घर में माँ अन्नपूर्णा की तस्वीर लगाना शुभ माना जाता है और बेडरूम में पितरों के साथ ही देवी देवताओं की तस्वीर भी नहीं लगानी चाहिए। बेडरूम में देवी देवताओं की तस्वीर लगाने से भी अशुभ फल प्राप्त होते हैं। रसोई घर, पूजा घर या मंदिर और बेडरूम के अलावा पितरों की तस्वीर कभी भी घर के बीचों बीच में नहीं लगानी चाहिए। घर के बीचों बीच का स्थान ब्रह्म स्थान होता है। ऐसे जगहों पर भी पितरों की तस्वीर लगाने से बचना चाहिए। इस जगह पितरों की तस्वीर लगाने से घर के लोगों के मान सम्मान को हानि पहुंचती है। पितरों की तस्वीर लगाते समय स्थान के साथ साथ दिशा का भी विशेष ध्यान रखना चाहिए। पितरों की तस्वीर कभी भी दक्षिण और पश्चिम यानी कि साउथ और वेस्ट में भूलकर भी नहीं लगानी चाहिए। इससे सुख समृद्धि की हानि होती है। दोस्तों, अब आप सबके मन में यह सवाल उठ रहा होगा कि अगर इन जगहों पर पितरों की तस्वीर ना लगाएं तो ऐसे कौन से स्थान हैं जहां पर अपने घर पर पितरों की तस्वीर लगानी चाहिए। तो आइए अब हम आपको बताते हैं कि किन स्थानों पर पितरों की तस्वीर लगाना शुभ होता है।
दोस्तों, यदि आपके घर में पूजा पाठ का स्थान ईशान कोण उत्तर पूर्व में है तो आप पितरों की तस्वीर को पूर्व दिशा ईस्ट में लगा सकते हैं। वहीं यदि पूजा स्थल पूर्व दिशा में है तो तस्वीर को ईशान कोण में लगा सकते हैं। ईशान कोण यानी कि उत्तर पूर्व दिशा में लगा सकते हैं। इसके अलावा पितरों की तस्वीर घर के दक्षिण पश्चिम कोने, जिसे नैऋत्य कोण कहा जाता है, वहां भी लगाना शुभ माना जाता है। घर के उत्तरी हिस्से में या फिर जिस कमरे में आप तस्वीर लगाना चाहते हैं वहां की उत्तर की दिशा की दीवार पर पितरों की तस्वीर लगाना शुभ होता है। उत्तर दिशा की दीवार पर भी आपको पितरों की तस्वीर इस प्रकार से लगानी है ताकि पितरों की दृष्टि जो है वह दक्षिण दिशा की तरफ हो। दक्षिण की दिशा को यम और पितरों की दिशा कहा जाता है। इससे अकाल मृत्यु और संकट से बचाव होता है। दिशा के साथ साथ पितरों की तस्वीर लगाते समय कुछ बातों का विशेष ध्यान रखें। घर के किसी एक ही स्थान पर सभी पूर्वजों की तस्वीर लगाएं। वह स्थान ऐसा होना चाहिए जहां दिशा दोष ना हो। जब भी पितरों की तस्वीर लगाएं तो तस्वीर के नीचे किसी लकड़ी के गत्ते का सपोर्ट लगाना चाहिए, जिससे तस्वीर लटकती या झूलती हुई नहीं होनी चाहिए। घर के पूर्वजों के चित्र तस्वीर सिर्फ आपके देखने के लिए हैं, किसी दूसरे के लिए नहीं। अतः पितरों की तस्वीर ऐसे स्थान पर लगाएं जहां किसी अतिथि की नजर ना पड़े। पितरों की तस्वीर लगाने के लिए कोई स्टैंड दीवार पर बनवा दें या फिर आप कोई खुद से ही सपोर्ट लगा सकते हैं। उस सपोर्ट के ऊपर सफेद रंग का कपड़ा बिछाना शुभ रहेगा। सफेद रंग का कपड़ा बिछाकर उसके ऊपर अपने पितरों की तस्वीर रखें और पितरों की तस्वीर हमेशा साफ रखें, यानी कि रोजाना कपड़े से अवश्य ही पोंछें और तस्वीर के आसपास भी गंदगी ना हो। अगर पितरों की तस्वीर गंदी रहती है, पितरों की तस्वीर के आसपास साफ सफाई नहीं होती, तो इससे अशुभ प्रभाव पूरे घर परिवार पर पड़ता है। इसलिए दोस्तों, आप अपने घर में पितरों की तस्वीर तो अवश्य ही लगाएं, जिससे पितरों को भी प्रसन्नता हो और आप भी अपने पूर्वजों का स्मरण कर सकें और उनका दर्शन कर सकें। लेकिन भूलकर भी कभी पितरों की तस्वीर लगाते समय इन गलतियों को ना करें, जिससे आपको भी पितरों की कृपा प्राप्त हो और किसी भी प्रकार का कोई नुकसान ना हो। उम्मीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज़ लाइक करें, हमारे इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और रिश्तेदारों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे वह भी इसका लाभ उठा सकें। हमारी और भी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching. Radhe Radhe.